Praise the Lord, hallelujah, good morning. एक बार फिर से फिफ्थ सितंबर 2020, 5 सितंबर 2020 में आपका स्वागत करता हूं और एक बार फिर से सैल्यूट करता हूं, अपने हैप्पी टीचर्स डे बोलना चाहता हूं उन शिक्षकों को। सबसे पहले मैं होली स्पिरिट, पवित्र आत्मा जो हमारी शिक्षक है, जिसके द्वारा हम चलते फिरते उठते बैठते हैं, उसको मैं सलाम करता हूं और स्वागत करता हूं अपने जीवन में। उसके बाद अपने पेरेंट्स जो सबसे फर्स्ट टीचर हमारे हुए, और थर्ड नंबर पे हमारे शिक्षक जिन्होंने आज हमें पढ़ाया और आज हम यहाँ पे खड़े हैं, उनके बदौलत हम उन सब का धन्यवाद करते हैं हृदय से और कहना चाहते हैं परमेश्वर उन्हें सब शिक्षकों को आशीष दे। आज की सुबह एक बार फिर से मैं यूनाइटेड क्रिश्चियन फोरम का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने इस पेज को तैयार किया है, रिवाइज वर्शिप टीम का जिनके द्वारा ये फॉलो किया जा रहा है और उनके द्वारा ये मैसेज फेसबुक व्हाट्सएप पे आप देख सकते हैं। मैं धन्यवाद करूंगा house of God believer church, house of God believer church आपके लिए तत्पर है। आप अपने व्हाट्सएप, आप मैसेज, फ़ोन के जरिए हमसे बातचीत कर सकते हैं, अपने लिए प्रार्थना कर सकते हैं। आज का मंथन है, हम जल्दी से जब चल रहे हैं मत्ती 7 और उसकी 13 आयत में लिखा है, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो जो भेड़ों के भेष में तुम्हारे पास आते हैं परंतु अंतर में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे। क्या लो, लोग झाड़ियों से अंगूर या ऊँट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं? आज की मैंने 15 और 16 आयत में आपसे मंथन करना चाहता हूँ। लिखा है, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो। अंतिम समय में बाइबल बता रही है कि बहुत सारे खड़े हो जाएंगे झूठे भविष्यवक्ता, यीशु यहाँ है, यीशु वहाँ है, उनके बहकावे में मत आ जाना। आज फेसबुक पे आप ऐसे ऐसे लोगों को देख सकते हैं जो दिन भर बदगोई, गाली गलौज, दारू, ये वो गड़बड़ियाँ, संसारिक व्यक्ति हैं, लेकिन फेसबुक पे हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आपको किस जाल में फंसा रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक छोटा सा किस्सा है कि एक पेड़ पे बहुत सारे तोते बैठे थे। एक तोता आया और बोल रहा था hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord, भेड़िया आएगा, जाल बिछाएगा और पकड़ के ले जाएगा। तो तोते सब उसके पीछे बोल रहे थे hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord, भेड़िया आएगा, जाल बिछाएगा, पकड़ के ले जाएगा। सब उसकी नकल करने लगे। मैं कहना चाहता हूँ, भेड़िया खाना खा रहा था, पेड़ के नीचे बैठा तो बोला यार ये तोते तो बड़े समझदार हैं, ये जरूर विश्वासी हैं जो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कर रहे हैं, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कर रहे हैं। मेरे अजीज, वो तोता बोलता था, उसके पीछे वो सारे तोते बोलते थे। भेड़िया ने कहा चलो फिर भी देखते हैं, जाल बिछा देते हैं। उसने जाल बिछाया, दाना डाला, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो सारे तोते जो दूसरे पेड़ पे बैठे थे नकल कर रहे थे, hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord. और मैं बताना चाहता हूं, फिर वो बोल रहे थे भेड़िया आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, पकड़ के ले जाएगा।
और वो सब उतर के उस जाल पे बैठ गए और दाना चुगने लगे। जो विश्वासी था, खुदा का चुना हुआ दास था, वो तो वो सच्चाई बोल रहा था। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। भेड़िए से सावधान रहो, झूठे भविष्यवक्ता उठ खड़े होंगे, उनके जाल में ना फंसना। फेसबुक में बच्चों के जरिए, लेडीज़ के जरिए, पुरुष के जरिए फंसाएँगे और भविष्यवाणी करेंगे। और मुझे अच्छा लग रहा है बताते हुए कि आप जब प्रेरितों काम सोलह बाब की सोलह आयत में जब पढ़ने जाएँगे तो उसमें लिखा हुआ है, भाभी कहने वाली एक दुष्टात्मा थी और पौलुस और सिलास ने देखा तो उसको डांटा और कहा निकल जा इसमें से, उस औरत में से निकल गई। जब याजकों ने, ने देखा, रईसदारों ने देखा हमारा कमाई का रास्ता बंद हो गया, तो उन्होंने उठा के जेल में डाल दिया। मेरे अजीज, मैं आपको बताना चाहता हूँ ये अंतिम समय है, भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो। आपको जानने की जरूरत है। वो तोते जब भेड़िया ने देखा सब आके बैठ गए और वो एक तोता वहीं बैठा बोल रहा है, hallelujah praise the Lord, hallelujah praise the Lord. भेड़िया आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, पकड़ के ले जाएगा। भेड़िया ने जाल खींचा, वो सब नकली विश्वासी, डुप्लीकेट विश्वासी जो झूठ बोलते रहते हैं, hallelujah praise the Lord hallelujah, वो संसारिक बातों में फंस चुके हैं। और जाल खींचा, वो सब फंस गए। वो तोता पेड़ से उड़ा और उड़ता हुआ गाता हुआ चला गया, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, मेरा प्रभु बहुत महान है, मेरा प्रभु बहुत महान है। मैं आज बताना चाहता हूं कि आप जाल में तो नहीं फंसने जा रहे हैं, इसलिए बाइबल कह रही है और मत्ती सात बाब के पंद्रह आयत में, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो। आपको जरूरत है यिर्मयाह सत्रह बाब पढ़ने की, और उसकी पांच में लिखा है, यहोवा यूं कहता है, जो मनुष्य पुरुष पे भरोसा करता है वह श्रापित है। क्यों श्रापित है? क्योंकि उसका मन परमेश्वर से भटक गया है, इसलिए वो मनुष्य पे भरोसा करता है। इसीलिए इस वचन में लिखा हुआ है पंद्रह आयत में, झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहो। झूठे भविष्यवक्ता खड़े हो गए और कहेंगे आपके घर में ऐसा होने वाला, आपके घर में ऐसा होने वाला, ये दे दो और वो दे दो, और बड़ी बड़ी बातें करेंगे। आपको उनके जीवन में झांकने की जरूरत है कि ये प्रभु की ओर से है या शैतान की ओर से है। आज जरूरत है झूठे भविष्यवक्ताओं से सावधान रहे। और फिर लिखा हुआ है कि वो भेड़ों के भेष में आएँगे, तुम्हारे पास आते हैं, और परंतु अंतर में फाड़ने वाले भेड़िए। वो बड़ा बड़ा चोंगा पहन के, बड़ी सलीब लटका के खुदा का प्रचार कर रहे होंगे। आप सोचेंगे हाँ ये वाला बंदा बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा प्रचार कर रहा है, लेकिन वो भेड़ के भेड़िए के भेड़ के भेष में भेड़िए हैं, जो अंतर में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको भेड़ और भेड़िए का अंतर मालूम होना चाहिए। आप अगर पवित्र आत्मा में हैं, प्रार्थना करते हैं, चौबीस घंटे आपका मन परमेश्वर से लगा है, आप दूर से पहचान लेंगे ये व्यक्ति खुदा में है या डुप्लीकेट खुदा का है, पैसा कमाने का उसका रास्ता है। मेरे अजीजों, बहुत सारे फेसबुक पे प्रोग्राम चल रहे हैं, पैसा कमाने का जरिया है, आप देख लीजिएगा और चेक कर लीजिए कहीं आप फंसने तो नहीं जा रहे हैं, उस झूठे भविष्यवक्ताओं के जाल में तो नहीं फंस गए। मैं आपको बताना चाहता हूं वो भेड़ नहीं है, वो भेड़ों के भेष में भेड़िए हैं। और आगे लिखा है उन्हें कैसे पहचान सकते हो, मैं आपको बताऊं। आगे लिखा है उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे। क्या लोग झाड़ियों से अंगूर और ऊँट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं? हाँ, हालेलुया, बात सही आ गई कि आप उनके फलों से उन्हें पहचान लोगे। अच्छा पेड़ निकम्मा फल नहीं लाता और निकम्मा पेड़ कभी अच्छा फल ला ही नहीं सकता। आपको उसके खानदान की जरूरत है पता करने की कि उसके पिताजी क्या करते हैं, उसकी माताजी क्या करती थी, और ये कब से विश्वासी है, ये खुदा का क्या काम कर रहे हैं, क्या पैसा कमाने का धंधा तो नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं, मुंह से तो हालेलुया प्रेज the Lord उस तोते के समान कर रहे हैं, लेकिन उनका जीवन भेड़िए के समान है। मुझे अच्छा लग रहा, बताता हूं, मुझे अच्छा लग रहा, बहुत सारे लोग फंस गए, बहुत सारे लोग फंसते जा रहे हैं। कृपया अपना विश्वास, अपना मन प्रभु से लगाएं। लिखा है यिर्मयाह की सत्रह की सात में, धन्य है वे जो प्रभु पे, यीशु मसीह पे भरोसा करते हैं। हालेलुया, धन्य है वे जो बाइबल पे चलते हैं, बाइबल को अमल करते हैं और यीशु मसीह की आज्ञा को मानते हैं। आप उन्हें कैसे पहचानोगे? उनके फलों से। बाइबल बता रही है कि अमरूद के पेड़ पे सेब नहीं लग सकता, खारे सोते से मीठा पानी नहीं निकल सकता। मेरे अजीज, पहचानने की जरूरत है कि ये इनके फल क्या हैं। वो नौ फल हैं: प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता, संयम। ये नौ फलों से आप पहचान सकते हैं कि ये प्रभु के दास है या शैतान के दास है। आज मैं इस वचन से आपको आशीष देना चाहता हूं। एक बार फिर से रिवाइज वर्शिप टीम पर के द्वारा आप हमें फॉलो कर सकते हैं और आज का मन्ना आपके लिए आशीषित हो। आमीन। आज मैं एक बार फिर से धन्यवाद करना चाहता हूं, जब पूरी वर्ल्ड, पूरी दुनिया, पूरा संसार टीचर्स डे मना रहा है, मैं उन टीचर्स का मुबारकबाद देना चाहता हूं। विशेष हमारी टीम में मिसेस वेलेंशिया हेंडरसन जो एक टीचर हैं, मैं धन्यवाद करना चाहता हूं मिसेस पॉल का जो एक टीचर है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मिसेस प्रियंका जो एक टीचर है हमारी टीम में। मैं थर्ड आपको बताना चाहता हूं मिसेस आयरिस सुषमा आयरिस सिंह जो कि मुरादाबाद टीचर स्कूल में टीचर हैं। ये तीन लोगों जो हमारी टीम में काम कर रहे हैं, मैं इन तीनों को साथ साथ उन सब टीचर्स को मुबारकबाद आज के दिन देना चाहता हूं कि वो प्रभु में बच्चों को ऐसा ज्ञानवान बनाएं कि वो परमेश्वर के बताए कदमों पे चलें। हम प्रार्थना में चलेंगे।
पेरेंट्स टीचर होते हैं।
प्रभु यीशु मसीह, मैं धन्यवाद करता हूं, पवित्र आत्मा आपका स्वागत करता हूं कि आपने हमें बुद्धि, समझ, सामर्थ्य से भरा।
Thank you Jesus. Amen.
Daily मन्ना में के द्वारा उन पेरेंट्स का जो बच्चों के फर्स्ट टीचर हैं, अपने बच्चों को अच्छा रास्ता दिखाते हैं, हर एक माता पिता को और उनके बच्चों को आशीष दे।
Amen.
धन्यवाद करते हैं सारे स्कूल्स में, सारे शिक्षा स्थान पे, एजुकेशन स्थान में, प्लेस में हम प्रार्थना करते हैं। एजुकेशन प्लेस में जितने लोग टीचिंग दे रहे हैं, बड़ी बुद्धि, ज्ञान, सामर्थ्य से भर। प्रार्थना करते हैं विशेष उन बीमारों के लिए जो प्रभु बीमार हैं, कोरोना वायरस जो कि भारत देश में पसारा हुआ है प्रभु, लोग परेशान हैं, इसी समय कोरोना वायरस अथाकुंड नरक में चला जाए, सब लोग चंगे हो जाएं। हम विशेष प्रार्थना करते हैं भाई गुडविन मुरादाबाद से, हम प्रार्थना करते हैं भाई एडविन उनकी मिसेस के लिए बड़ी चंगाई को दे। हम प्रार्थना करते हैं अपने जेम्स मामा जी जेम्स लाइल के लिए, हम प्रार्थना करते हैं भाई पास्टर सुशील मसीह के लिए, हम प्रार्थना करते हैं अपने भाई संजय हेंडरसन के लिए।
Hallelujah.
प्रभु यीशु मसीह इन सबको आप चंगा कर रहे हैं, आशीष दे रहे हैं, कल्याण कर रहे हैं। हम विशेष प्रार्थना करते हैं भाई राकेश के लिए कि आप जब प्रभु वो बीमार है उसे उठा के खड़ा करें।
Thank you, Jesus.
हम प्रार्थना करते हैं house of God believer church, United Christian forum और एच जी बी सी चर्च के विश्वासियों के लिए, भारत देश के विश्वासियों के लिए, इस संसार के विश्वासियों के लिए विशेष प्रार्थना करता हूँ। आज के दिन प्रभु ने आशीष दे, कल्याण कर, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।